दोस्तो, मैं प्रोप्सर सुनिल्ट मरगुप्ता, लेक्चरर इन जिलोजी, स्टारम साउ कोलेज मरादा मेरे पास बायोलोजी पढ़ाने का 32 वर्सों का एक्स्प्रियंस है अगर आप में से कोई बंदा बायोलोजी के बारे में जामकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे इमेल आइडी पर अपने कोईस्टन के माध्यम से जामकारी पराग कर सकते हैं पराया दोस्तो, देखा जाता है कि लोग बायोलोजी के बारे में मिसमाइंडेड होते हैं बहुत सारे दूसरे दूसरे फैकल्टी के लोग बायोलोजी के स्टुडेंट्स को बताते हैं बायोलोजी एक रटने वाला सब्जेक्ट है, बायोलोजी एक मेमोरियल सब्जेक्ट है, जबकि बास्तविक्ता यह है कि आप बायोलोजी का डाताबेस अध्यन कर सकते हैं, निमरिकल अध्यन कर सकते हैं, बायोलोजी को आसानी से समझने के लिए उसके डीप थीम में जाना होगा और फिर उसका total database तयार करने के बार इस जो conclusion होता है वो biology को बहुत आसान बनाता है इसलिए आप अगर biology में interested है आप अगर अपने जीवन के वारे में जानने के लिए interested है आप दुनिया में रहने वाले जीव यंतु पेर पवदे सबों के बारे में एक कोमन डॉलेज की जानकारी लेना चाहते हैं या पिर लाइक में होने वाले किसी भी एक्टिविटी चाहे वह जेनेटिक्स का छेतर हो रिप्रोडक्शन का छेतर हो या पिर जो है इस अभी जो आप देख रहे हैं गलोब इसान, इकोलोजी ये जो विविन छेतर हैं बायोलोजी के इसको बहुत इजी वे में समझने के लिए हम आप अगर तैयार होते हैं तो निश्चित रूप से पूरी दुनिया में मैं बायोलोजी को आप तक आसानी से पहुंचाने का प्रयास करूंगा और इतना निश्चित है कि अगर आप मेरे साथ जूरते हैं तो आप केवल बायोलोजी ही नहीं अन्य छेतरों में भी हमारे साथ जूर कर अपने लाइप को, अपने होबीज को आगे बढा सकते हैं पढ़ाई एक समस्चाप के रूप में भी द्यारती लेते हैं अगर पढ़ाई को इंज्वाई क तो निश्चित रूप से हम समझते हैं कि एक बच्चा भी बाइलोजी को अच्छी तरह से केवल बाइलोजी ही नहीं किसी भी सब्जेक्ट को अच्छी तरह से समझ सकता है, फोलो कर सकता है, उसकी जानकारी ले सकता है। अगर आपका मन अभी कर रहा है कि हम गाना गाएं, तो अधा घंटा गाना गाएं, अगर आपका मन कर रहा है कि आज डांस करेंगें, तो मीजिक दीजिए, डांस किजिए, बावा रामदेव जिस तरह से योगा कराते हैं, आप डांस करिए, आपका स्वास्त भी ठीक रहेगा कभी swimming करने का मन हो, swimming करिए, swimming is the best exercise, तो आप सारा चीज करिए, लेकिन जो चीज आप पढ़ रहा है, उसके theme में जा करिए, उसका conclusion, database conclusion प्राप करिए, और फिर हर एक subject को enjoy करिए, अगर biology से संबन भी किसी में प्रकार का, आपके मन में सवाल हो, किसी भी इसके chapters से आपका कोई सवाल हो, तो आप मेरे email ID जो इस video के माध्यन से आपको मैं भेज रहा हूँ, आप हम से consult कर सकते हैं, और निश्चित रूप से हम समस्ते हैं, कि आपको biology ही नहीं अन्य कुछ subjects के भी उत्तर आपको आसाम तरीके से दिये जाएंगे, कि आपको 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